Good evening every good afternoon everyone, welcome to adda247 में आपका स्वागत है। मैं सोलंकी आपके साथ लाइव जुड़ चुका हूँ आपके आज के सेशन में। तो भाई सारे बच्चे कैसे हैं? बराबर से आ जाओ सारे बच्चे, ठीक है। सेशन को स्टार्ट करते हैं हम लोग। कहाँ तक कल हम लोग कर लिए थे भाई, जरा एक बार देख लेते हैं क्वेश्चन कर लिए थे हमने इसमें। बात शुरू करेंगे यहाँ से। Are you ready? देखो भाई सारे बच्चे आ जाओ लाइव, ठीक है। दो बच्चों के हैं, दो पाँच हो चुकी हैं यार, ठीक है। थोड़ा सा डिले हुआ सेशन। आ जाओ सारे बच्चे फटाफट से। गुड आफ्टरनून आरुषि और सारा चौधरी हैं, वर्षा हैं हमारे साथ, किरण यादव जी, बनई सिंह। तो भाई सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत है। सारे बच्चे सेशन जुड़ जाएंगे और एक बार सेशन को भाई लाइक और शेयर कर दीजिएगा अगर टाइम मिल जाए तो, ठीक है। अदरवाइज एवरीथिंग इज ओके। कहते हैं सर सही फैसला लेने के चक्कर में मत पड़ो, सही फैसला लेने के चक्कर में मत पड़ो, बल्कि जो फैसला ले लिया है उसे सही साबित कर दो, ठीक है। जो फैसला आपने ले लिया उसको क्या करना है, अब सही साबित करना है। अब ऐसा मत भटको भाई कि ठीक है, कई बार ऐसा होता है बच्चे ना अलग स्ट्रीम पकड़ लेते हैं। मैं पढ़ाऊँ साइंस से, मैंने तैयारी करना शुरू कर दिया, मान लो पढ़ाना शुरू कर दिया एसएसटी फॉर एग्जांपल, है ना, या हमने तैयारी की, हम बीटेक किया हमने, हम तैयारी कर रहे हैं बैंक की। और खासकर टीचर वाली लाइन में तो यार बी जो बीएड कब करता है बंदा, जब वो ग्रेजुएशन कर लेता है। और वो ग्रेजुएशन इसलिए नहीं करता कि मैं जो है इससे टीचर बनने वाला हूँ। ग्रेजुएशन को भले ही बीएससी कर लिया, बीए कर लिया, या उसने बीटेक कर लिया, फिर बीटेक कर रहा है, बीएड कर रहा है, तो वो एक अलग कई बार हो जाता है। लेकिन अब आपने ले लिया है, कर लिया है, ठान लिया है कि तैयारी हमें करनी है टीचर की, टीचर बनना है, तो सर फिर वो बनना है और इसको साबित भी करना है, ठीक है, ठीक है, ओके ओके सरू, अ, सरू जी, ठीक है, समझ गया मैं। Pooja Shah, good afternoon everyone भाई आ जाओ फटाफट से। अब भाई आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन कहता है आपका यहाँ पर देखिए, पहला क्वेश्चन कहता है एक अध्यापक मेधा पाटेकर वो अमृता देवी बिश्नोई के योगदान पर बोल रहा है। तो भाई ये पूछा जा रहा है यहाँ पर मेधा पाटेकर हैं और अमृता देवी बिश्नोई हैं, ठीक है, इन दोनों का संबंध जो है, ठीक है, वो इनमें से किससे होगा। देखो मैं सबसे पहले बता दूं कि आज आपने देखा होगा सुबह सुबह एक बहुत ही आ, दुनिया में एक न्यूज़ चल रही है कि रूस ने अटैक कर दिया है यूक्रेन पर, और उसका कोई ना इम्पैक्ट जो है ऐसा नहीं है कि उन्हीं पर आएगा, हमारे ऊपर नहीं आएगा। हो सकता है थर्ड वार की कंडीशन बन जाए, ठीक है, क्योंकि इधर America, Britain, France, Germany, Italy खड़े हुए हैं यूक्रेन के साथ, इधर जो है जो है काफ़ी देश, चाइना वगैरह देश जो हैं वो खड़े हुए हैं अब आपके रूस के साथ। पता नहीं भारत किधर जाएगा, <laughs> ठीक है, <clears throat> क्योंकि भारत देश के संबंध दोनों से अच्छे हैं। तो भाई ये बड़ा ही एक बहुत ही न्यूज़ में दिख रहा था आज, ठीक है, सुबह तो बहुत ही हमला शुरू हो गया है।
काफ़ी सैनिक जो है उनके मारे भी गए। तो यार देखो ये चीज़ें जो है ना आपको देखने को मिलेंगी। तो हम यहाँ पर ये कह सकते हैं कि थोड़ा सा आप इस पर भी अपने आप को मतलब बनाए रखें। बहुत से लोगों के जो है इंडियंस हैं फंसे हुए हैं वहाँ पर, तो ये संवेदना है हमारी भी उनके साथ में, ठीक। तो एक न्यूज़ है और हो सकता है कि आपके आने वाले टाइम में सब कुछ ठीक ठाक हो गया, पेपर में क्वेश्चन भी बन जाए करंट का, क्योंकि सुपर टेट में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ऐसे ही मुद्दे ज़्यादा पूछे जाते हैं जो क्या होते हैं, करंट में होते हैं, हाल ही में होते हैं। तो भाई यहाँ पे आंसर बनेगा आपका, दोनों का संबंध किससे है भाई आपका? दोनों का संबंध जो है पर्यावरणीय मुद्दों से है। ये दोनों ही पर्यावरण के लिए बात करते हैं सर। रूस और अमेरिका में वार कहाँ शुरू हुआ भाई? रूस और अमेरिका में हो गया है क्या? अभी तो यू और आपका यूक्रेन और उसमें चल रहा था रूस में। तो C is the right answer है। ये देखिए भाई इस तरीके से ये है आपके यहाँ बचाव किया था इन्होंने। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। वन्य प्राणी सप्ताह प्रतिवर्ष मनाया जाता है सर, तो नवंबर के प्रथम सप्ताह में मनाया जाता है, या फिर अगस्त के प्रथम सप्ताह में, या फिर अक्टूबर के प्रथम में, या फिर जुलाई के प्रथम में? बताइए सर। भाई कहाँ हो बच्चों यार, सारे बच्चे आओ सेशन में यार, और सेशन को लाइक एंड शेयर ठोको यार जल्दी से जल्दी, ठीक है। एक बार जोरदार तरीके से सेशन को भाई क्या करेंगे, सारे बच्चे शेयर करेंगे। तो भाई यहाँ पे आंसर बन जाएगा ऑप्शन जो है लगा लो फटाफट से सी आंसर। अक्टूबर के प्रथम सप्ताह में ही हम क्या करते हैं, वन्य प्राणी दिवस मनाते हैं सर, ठीक है। तो भाई वन महोत्सव जो है वो कब है? फरवरी और जुलाई के प्रथम सप्ताह में है। वन्य जीव सप्ताह जो है एक से सात अक्टूबर है। राष्ट्रीय पर्यावरण जागरूकता जो है आपका उन्नीस अक्टूबर से अठारह नवंबर है। और पर्यावरण में यार ये क्या हो रहा है, कुछ दिक्कत सी हो रही है, तबीयत सी खराब होने लग रही है मुझे आज, ठीक है। तो भाई यहाँ पे संस्था जो है वो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ है सर, इसका फुल फॉर्म होता है world life wild life fund for nature. W W F ही एक ऐसी संस्था है जो क्या करती है सर, पर्यावरण प्रोटेक्शन के हेतु कार्य करती है, ठीक है। क्लियर पॉइंट यहाँ तक समझ में आ रही है बात, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। सन उन्नीस सौ बानवे में पर्यावरण सुरक्षा से संबंधित पृथ्वी सम्मेलन किस शहर में हुआ था? ठीक है, तो भाई बिल्कुल यार देखो ऐसा हो ही नहीं सकता, बिल्कुल ये जो टॉपिक पढ़ा रहा हूँ मैं, पढ़ा रहा हूँ जो मैं, ये आपके सुपर टेट का एक बेस है। यहाँ से प्रश्न तो आने ही आने हैं, यहाँ से प्रश्न तो बनने ही बनने हैं दोस्तों, ठीक है।
बिल्कुल बेटा टेलीग्राम में डाल दूंगा मैं आपको पीडीएफ, ठीक है। अगर नहीं अभी ये टॉपिक पूरा हो जाएगा ना तो मैं इसके बाद डाल दूंगा पीडीएफ को टेलीग्राम में। डन डन डन। <clears throat> तो भाई ये हो जाएगा Rio Janeiro, option B is the right answer. लगा लो भाई, बी क्या बनेगा हमारा यहाँ पर राइट आंसर बन जाएगा। तो चित्रा जी क्लियर है बेटा 26 का आंसर, ठीक है, वेरी गुड। तो देखो पृथ्वी सम्मेलन के बारे में समझ लो, ये 1992 में हुआ था आपका, और यह सम्मेलन ब्राजील की राजधानी रियो डी जेनेरियो में 3 जून 1992 को, ठीक है, 1992 को आयोजित किया गया था, ठीक है। यानी कि the conferencing was held in the third June 1992, ठीक है, इन रियो जेनेरियो। इस सम्मेलन में पर्यावरण और विकास पर एक दस्तावेज जारी किया गया था। यानी कि यहाँ पर देखा जाए आपका तो इसमें <clears throat> ये एजेंडा 21 नाम से जाना जाता है सर। ये जो एजेंडा है आपका वो 21 के नाम से जाना जाता है। हम बताएं डी, डी कहाँ बताएं भाई, बी तो बताया है, बी होगा, ठीक है किरण, इसमें तो पॉइंट क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न। अच्छा यहाँ पर एक और क्वेश्चन आता है, भारत में पर्यावरण संरक्षण जो है एक्ट जो है लागू हुआ था, ये आपका जो सॉरी पारित हुआ था 1986 में, ये एट नाइनटीन एटी सिक्स से नाम से जाना जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम जो है पारित हुआ 1986 में, और यह अधिनियम 1972 में मानव पर्यावरण पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन की घोषणा को लागू करने के लिए पारित किया गया था। आज भी देखा जाए तो यूएनओ कह रहा है कि सर रूस ने क्या किया, उल्लंघन किया है। तो जब कोई भी, कोई भी रूल, कोई भी एक्ट बन जाता है और एक देश दूसरे उसका उल्लंघन करता है तो वो उसके प्रोटेक्शन में आता है। हालांकि सर देखो जाए, देखा जाए तो ना, देखो कई चीज़ें हैं, कहने सुनने में आ रहा है कि यूक्रेन, रूस जो है वहाँ पर कब्जा नहीं करना चाहता, बल्कि वहाँ के सरकार को वो पलटना चाहता है, ठीक है, वहाँ के शासन, शासना जो देश है उसको वो चेंज करना चाह रहा है, ठीक है। मतलब कहने का ये है कि वो कुछ भी हो, लेकिन उसने दो देशों को, दो प्रदेशों को अब अलग देश की मान्यता, मान्यता दे दी थी, जो कि एक क्या था, उल्लंघन था, जो कि एक अपना पूरा यूनियन संघ होता है उसके बेसिस पर जो रूल्स होते हैं उनके रेगुलेशन से होते हैं उस बेसिस पर। तो उसको देखते हुए यहाँ पर इसलिए अमेरिका है या और देश हैं उसके साथ में आ रहे हैं कि भाई उसका गलत हो रहा है। और यही होता है कि जब एक दोस्त, देखो सेकंड वार के बाद में ये सारे रूल एंड रेगुलेशन बनाए गए थे कि भाई कि कोई भी देश दूसरे देश पर इस तरह से आक्रमण नहीं करेगा, अटैक नहीं करेगा, अगर करता है तो उसकी सपोर्ट में और देश आएंगे, ठीक है। तो कई चीज़ें बनती हैं ये।
मुस्कान आलम के सर जी कोई रिप्लाई नहीं देते हैं, कौन सा रिप्लाई नहीं दिया भाई, क्या क्वेश्चन पूछना है बताइए, बताओ भाई रिप्लाई क्या करना है, क्या क्वेश्चन है मुश्ताक, पूछो। ठीक है भाई, तो इस अधिनियम का प्रमुख उद्देश्य क्या है? पर्यावरण का संरक्षण करना, पर्यावरण को प्रोटेक्ट करना और सुधार के लिए है। सुधार के लिए क्या-क्या प्लानिंग कर सकते हैं, क्या-क्या आप योजनाएं बना सकते हैं, उससे संबंधित है इसका। ठीक है, आशा गुड आफ्टरनून बेटा, ठीक है गुड आफ्टरनून। आ जाओ सारे बच्चे, रिचा जी गुड आफ्टरनून भाई, जय महाकाल सभी को, राधे राधे। आगे बढ़ते हैं सर नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। यदि एक मेढक एक टिड्डे को खाता है तो उसमें, यार ये क्वेश्चन तो मुझे लग रहा है हुआ था शायद, I think, है ना, चलो कोई दिक्कत नहीं है। तो भाई प्राथमिक उपभोक्ता से क्या होगा, द्वितीयक उपभोक्ता को ट्रांसफर होता है आपका। भाई मेढक जो है, टिड्डा क्या है, प्राइमरी कंज्यूमर, ये क्या है, सेकेंडरी कंज्यूमर। ठीक है, सरू चौधरी कह रही है सर भविष्यवाणी हो गई है, कोविड के बाद वर्ल्ड वार भी होगा। तो भैया ये बताओ कि किसने भविष्यवाणी कर दी है ये सरू, ये बताओ मुझे, हैं कौन है ये भविष्यवाणी करने वाला यार। देखो भाई अगर वर्ल्ड वार हुआ तो बहुत दिक्कत होगी, फिर, फिर तो बहुत दिक्कत हो सकती है सर। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न। ये है भाई मेढक आपका, ये क्या किसको खा रही है, टिड्डे को खा रही है, और टिड्डे को खा रहा है मेढक, तो वो ये क्या है, सेकेंडरी कंज्यूमर में आता है, ध्यान रखना। मेढक जो है वो किसमें आता है, सेकेंडरी कंज्यूमर में, यानी कि द्वितीय उपभोक्ता में आता है। और ये क्या टिड्डा को खा रहा था, तो प्राइमरी कंज्यूमर को खा रहा था। ठीक है, अब सर आता है नेक्स्ट प्रश्न आपका, पृथ्वी में से पृथ्वी, इनमें से पृथ्वी पर कौन सा पारिस्थितिक तंत्र जो है सबसे बड़ा है? सबसे बड़ा पारिस्थितिकी तंत्र जो है वो कौन सा है सर ये बताइए। रेगिस्तान है, समुद्र है, वन है या कृषि भूमि? तो भाई सबसे बड़ा क्या होगा, समुद्र होगा। लगा लो option B is the right answer. Ocean जो होता है वहाँ पर बड़ी बड़ी मछली, छोटी से छोटी मछली और बड़े एरिए में फैली हुई है, क्योंकि सर हम जानते हैं कि 71% क्या है, पानी ही पानी है, जिसमें 97% पानी किसका है, ओशन का है। तो भाई वहाँ का इकोसिस्टम क्या होगा, सबसे बड़ा होगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। समाकर्षण बेटा क्या पॉइंट समझाना है बेटा बताओ, दोबारा से पूछो क्या समझना है आपको, दोबारा से समझाएंगे, दोबारा भी समझाएंगे, हर चीज़ को एक एक बार नहीं दो दो बार समझा दूंगा। पूछो यहाँ पर देखो लाइव क्लास लेने का दोस्तों यही फ़ायदा है कि लाइव क्लास में आप अपने डाउट्स को डायरेक्टली हमसे पूछ सकते हैं, और मैं कोशिश कर रहा हूँ कि यहाँ पर कमेंट पढ़ने की आपकी अगर इनकेस कोई क्वेरी है किसी बच्चे की तो उसको उसका आंसर मिले, रिप्लाई मिल जाए।
आगे बढ़ते हैं सर। तो भाई ये आपका क्या है, इक्वेटिक इकोसिस्टम है, जो क्या कह रहा है कि भाई जलीय पारिस्थितिकी तंत्र क्या है, जो पानी से संबंधित होता है, तालाब में हो सकता है, ठीक है, या फिर किसी और बड़े में हो सकता है, डिपेंड करता है। हमारे घर में जो मछली घर होता है, इक्वेटिक जो होता है, वो भी एक क्या है, इकोसिस्टम बनाता है। आगे बढ़ते हैं सर। देखो ये रही लार्ज फिश है, ये स्मॉल फिश, इंसेक्ट्स, और यहाँ पे ये इक्वेटिक प्लांट्स होते हैं। समुद्र के नीचे जाओगे आप तो वहाँ पे आप देखा होगा छोटे छोटे प्लांट मिलते हैं जो पानी के अंदर आपको देखने को मिलेंगे। उसके ऊपर भी छोटे छोटे कीड़े मकोड़े होते हैं, फिर स्मॉल फिश और फिर बड़ी फिश। इस तरीके से इसका इकोसिस्टम बनता है। ये देख सकते हैं आप यहाँ पर, ये रहा पूरा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। पर्यावरण को बचाने के लिए चिपको आंदोलन से कौन सा राज्य जुड़ा है? तो भैया एक ही राज्य है हमारा, इस पर बनता क्वेश्चन सबसे ज्यादा, उत्तराखंड जो राज्य है वहीं से चिपको आंदोलन चला था और पर्यावरण को चिपको आंदोलन जो है पूछा गया प्रश्न, तो क्या हो जाएगा? Uttarakhand is the right answer. ठीक है बच्चों, आगे बढ़ते हैं। इनमें से कौन द्वितीय श्रेणी का उपभोक्ता है? हाथी है, सांप है, शेर या बकरी? तो देखो भाई हाथी शाकाहारी है, है ना, और बकरी भी शाकाहारी है, तो दो तो हो नहीं सकते क्योंकि सेकेंडरी कंज्यूमर है तो आपका कैसा होगा, मांसाहारी होगा। अब मांसाहारी में आपका सांप भी है और शेर भी है, तो यहाँ पे आंसर क्या बन जाएगा भैया आपका, सांप होगा या शेर होगा? देखते हैं कितने बच्चे आंसर सही लगाते हैं इसका। ठीक है, आशा का, श्वेता का आंसर आ रहा है मेरे पास। ठीक है सर, यूक्रेन इंडिया से अपील कर रहा है साथ में होने की। देखो भाई एक्चुअली में क्या है, अब ये डिपेंड करेगा भारत के ऊपर, भारत क्या करेगा अभी तो खैर कोई पता नहीं, कह नहीं सकते, क्योंकि रशिया से भी हमारे भारत देश के संबंध अच्छे हैं। ठीक है, और आगे क्या कहती है पॉलिटिक्स, सो हम उस पर तो नहीं कह सकते। हाँ, लेकिन उसने अपील की है पूरी दुनिया से, ठीक है, ये है क्लियर। तो भाई यहाँ पे आंसर सी बन जाएगा बेटा, ठीक है, बी नहीं होगा। निधि अलका सिंह भी बता रही हैं, हाँ प्रीति कुमारी ने बताया सी, वेरी गुड। उसके बाद में चंद्रा कुमारी का भी बी आया है। बच्चे बी यहाँ पे ज़्यादा आंसर दे रहे हैं, लेकिन आंसर क्या बनेगा बेटा, C is the right answer, शेर होगा। शेर देखिए भाई ये रहा अपने आप में, और ये है आपका टाइगर। हमारा भारत देश का राष्ट्रीय पशु कौन सा है, तो टाइगर का नाम आता है। लेकिन सर जंगल का राजा किसे कहा जाता है, तो शेर को कहा जाता है। अब वो जंगल का राजा है, भले ही वो देश का राष्ट्रीय पशु नहीं है, लेकिन फिर भी क्या है, जंगल का राजा है सर।
और जंगल का राजा जहाँ वो रहता है, अगर वहाँ का कोई राजा है तो सर वो अपने आप में बहुत बड़ी बात होती है। और ये डिपेंड करती है आपकी सोच के ऊपर। अगर आपने सोच लिया कि हाँ मैं राजा बन सकता हूँ अपने आसपास के पूरे इलाके का राजा, मतलब ऐसा सही नहीं गुंडा बनना है, राजा मतलब अच्छे तरीके से ही बनता है। आप अपनी तैयारी करते हो, प्रिपरेशन करते हो, तो अगर सपोज करो आप I S P C बन जाते हो तो वो भी राजा से कम थोड़ा होता है, ठीक है। तो सोच होनी चाहिए, जज्बा होना चाहिए, तो आप बन सकते हो, वो कर सकते हो। सोच ही नहीं है सर कि मैं तो कुछ कर ही नहीं सकता। मेरा एक दोस्त है, सही बता रहा हूँ सर, ठीक है, और वो बंदा ऐसा है कि मैंने ऐसे ही पूछा, मैं कभी जैसे गांव का दोस्त है, ठीक है, तो वही बोलता है शादी नहीं करूँगा मैं। मैं क्यों भाई? यार मैं ऐसे घर नहीं चलाया जाएगा, पता नहीं मैं इसको खुश रख पाया नहीं कर खुश रख पाया, ये फलाना, मतलब इतना नेगेटिव कि मैं ये कर ही नहीं सकता। तो सर ऐसा नेगेटिव नहीं बनना है, ठीक है। सोच से बड़ा होता है इंसान, ध्यान रखना हमेशा। और कहते हैं ना गरीब पैदा होना हो सकता है लेकिन गरीब मर जाना, ठीक है, उससे बड़ा फिर कुछ नहीं हो सकता उसका फिर, ठीक है सर। आगे बढ़ते हैं सर। चिपको आंदोलन किस राज्य से संबंधित है? उत्तराखंड है इसमें, ऑप्शन डी लगा लो भाई, राइट आंसर बिल्कुल हो जाएगा उत्तराखंड, ठीक। आगे बढ़ते हैं। खाद्य श्रृंखला में ऊर्जा का प्रभाव होता है कैसा? खाद्य श्रृंखला में ऊर्जा का प्रभाव जो होता है वो कैसा होता है दोस्तों, ये बताना है। तो भाई एक दिशीय होता है, बहुदिशीय होता है, चक्रीय होगा या उभयदिशीय। भाई देखो ध्यान रखना बच्चों, आज भी आपका ऑफर चल रहा है Y one eight four code use अगर आप करते हो तो सेवेंटी सेवन परसेंट का ऑफर चल रहा है। महापैक लेने का सबसे बड़ा फ़ायदा है, अगर आप महापैक की तरफ जाते हैं तो बता रहा हूँ सर, टीचर बन के निकलोगे। teachers adda से अगर आपने महापैक परचेज़ कर लिया तो टीचर बन के ही निकलोगे, क्योंकि यहाँ पर आपको सारे कोर्सेज फ्री हो जाते हैं। ये महापैक लेने के बाद सारे कोर्स फ्री हो जाते हैं और आज ऑफर चल रहा है आपके लिए सेवेंटी सेवन परसेंट का, तो आज ही ले सकते हैं, मुश्किल तीन हज़ार का पड़ेगा आपको, ठीक है। और कोई भी डाउट हो, कोई भी कन्फ्यूजन हो, इसमें पूछ लेना मेरे से आप एक बार। तो दोस्तों यहाँ पे आंसर क्या बन जाएगा? एक दिशीय होती है भाई आपका। फूड चेन के अंदर ऊर्जा की जो एनर्जी होती है वो कैसी होती है? यूनिडायरेक्शनल होती है। देखो ये रही, यहाँ से देखिए आप, ये घास है, घास आपकी उगी, उगी, उसको टिड्डे ने खा लिया, तो घास की एनर्जी कहाँ पहुँची? टिड्डे के पास। टिड्डे से कहाँ पहुँचा? ब्लू बर्ड के पास, यहाँ से स्नेक के पास, और स्नेक से ऑल, ऑल के उल्लू के पास। उल्लू आपका फिनिश, खत्म, डेड बॉडी को कवक या डिकम्पोजर ने क्या किया? मिट्टी में मिला दिया, और मिट्टी मिलने के बाद फिर से वो क्या होते हैं, दोबारा से आपके प्रोड्यूसर के पास पहुंच जाती हैं, ठीक है। इस तरीके से हमने देखा कि फूड चेन के अंदर ऊर्जा का ट्रांसफ़र जो होता है, स्थानांतरण होता है, वो कैसा होता है? यूनिडायरेक्शनल होता है, ठीक है।
भाई सारे बच्चों से रिक्वेस्ट है कि अगर सेशन पसंद आ रहा हो तो भैया अपने अपने सारी जगह पर सेशन को शेयर करो। और यहाँ पर मैं देख रहा हूँ सर बच्चे ने अभी तक लाइक ही नहीं किया है सर। भाई लाइक क्यों नहीं कर रहे हैं? अगला क्वेश्चन तभी आएगा जब सारे बच्चे सेशन को लाइक करेंगे, जिनको पसंद आ रहा है वो, ठीक है, तभी आएगा क्वेश्चन अगला। अब आपका उससे पहले क्वेश्चन नहीं आएगा। बैच के लिए क्या? हाँ बिल्कुल बेटा, आदर्श बैच के लिए बता रहा हूँ मैं आपको। बैच देखो उसमें super TET, C TET, UP TET, सारे बैच इसमें इंक्लूड होते, होते हैं महापैक में। आगे बढ़ते हैं निधि। पारितंत्र में ऊर्जा का प्राथमिक स्रोत कौन होता है भाई आपका? इकोसिस्टम के अंदर द प्राइमरी सोर्स एनर्जी क्या है? तो भाई सूर्य का प्रकाश होता है। तो option B is the right answer लगाओ भाई। क्या आंसर हो जाएगा बेटा? B is the right answer, ठीक है। हाँ अड्डा पर ही कह रहा हूँ, बिल्कुल अड्डा पे ही। एक्चुअली में क्या है कि टीचर अड्डा, टीचर अड्डा आपका यूट्यूब चैनल है, ध्यान रखिएगा, teachers adda. ये देख सकते हैं भाई, सूरज की रोशनी आती है सीधी पेड़ों पर पड़ती है और फिर इससे एनर्जी आती है। पेड़ों से या पेड़ पौधों को हम लोग खाते हैं, ठीक है, और उससे हमें एनर्जी मिलती है, ठीक। भाई हम लोगों को एनर्जी कैसे मिलती है? पेड़ पौधों से मिलती है, नहीं मिलती है? आज आपने क्या खाया? तो आपने मान लो आपने आज आलू खाए होंगे, आपने आज भिंडी खाई, आपने आज मान लो गोभी या आपने मतलब कुछ भी खाया, सब्जी बनी हुई घर में, तो वो कहाँ किससे मिली आपको? पेड़ पौधों से, ठीक है। वेजिटेबल सारी क्या है? प्लांट से मिलती हैं। इनमें से कौन सा पर्यावरण अध्ययन का घटक नहीं है? मानव है, बिल्कुल है सर, वायुमंडल है, जलमंडल भी है, सौरमंडल जो है ये नहीं होता, ये आपका पर्यावरण का कंपोनेंट में नहीं आएगा, बिकॉज ये बात हो रही है क्या? यूनिवर्स की सर, ठीक है। निधि रानी, सी टेट का नेक्स्ट बैच शुरू हो रहा है बहुत जल्द, ठीक है। सी टेट का बैच आपके लिए आने वाला है, आपको परचेस करना हो तो मुझे बता देना एक बार, मैं बात कर लूँगा एक बार, ठीक है। कुछ भी खाओ आलू तो खाना ही है। हाँ सही बोले हो आरुषि, ये तो सही बोला आपने, आलू सारी सब्जियों का राजा है, ठीक है, क्योंकि आलू सब में चल जाता है। आगे बढ़ते हैं सर, डी आंसर बनेगा आपका यहाँ पर। ये देखिए सौर मंडल है भाई, ये सूर्य है, सूर्य देवता, यहाँ पर ये मरकरी, ये वीनस, ये पृथ्वी आपकी अर्थ, ठीक है। इस तरीके से सारे क्या हैं भाई आपके यहाँ पर ये ग्रह हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन आ सकता है आपका कि सूर्य से, सूर्य के सबसे नज़दीक कौन सा ग्रह है? तो ये रहा मरकरी, बुध। बुध ग्रह जो होता है वो सूर्य से सबसे नज़दीक है। दूसरा है शुक्र आता है और फिर पृथ्वी है। तो पृथ्वी के नज़दीक कौन सा है? शुक्र ग्रह आता है, ठीक है। क्लियर यहाँ तक पॉइंट? कोई डाउट?
यहाँ तक क्लियर है बच्चों? मैं देख रहा हूँ भाई सेशन को बच्चों ने अभी तक शेयर नहीं किया है यार, हैं, मज़ा नहीं आ रहा भाई मेरे को, ऐसे नहीं, ना ही लाइक किया है। हंड्रेड प्लस लाइक चाहिए फटाफट सारे बच्चों के। आलू के बिना सब्जी अच्छी नहीं लगती, सही है भाई, लेकिन ध्यान रखना बेटा, देखो आलू खाइए नो डाउट, लेकिन आलू साथ में आप हरी सब्जी ज़रूर खाइए। एक दिन आप सुबह शाम, हफ्ते में दो तीन दिन आपके शाम हरी सब्जी में आपका बहुत सारी सब्जियां आती हैं, ठीक है, सेम है, पेंठा होता है, खासी वजह से कहते हैं आप। अब तो सर्दियों का मौसम चल रहा है तो बथुआ है आपका, हरी क्या कहते हैं उसको, मेथी है, बहुत सारे ऐसे चल रहे हैं जो हरी सब्जी खाने के लिए बहुत ज़रूरी है बॉडी के अंदर प्रॉपर बनाने के लिए। अब सर आता है पर्यावरण को चार क्षेत्रों में डिवाइड किया गया है। उसमें पहला आता है लिथोस्फीयर, दूसरा आता है हाइड्रोस्फीयर, तीसरा आता है एटमॉस्फेयर और बायोस्फीयर, यानी कि स्थलमंडल, जलमंडल, वायुमंडल और जैवमंडल। ये चार आपके इसमें आपको क्या मिलते हैं, देखने को मिलते हैं सर, ठीक है। चार पार्ट में हम डिवाइड करते हैं इनको, कितने, फोर पार्ट में सर, ठीक है। तो पहला पॉइंट बनता है सर आपका स्थल मंडल क्या है भाई आपका। तो देखो स्थल मंडल की बात करें तो पृथ्वी की ठोस ऊपरी परत जो होती है, प्रॉपर्टी जो होती है, उसको क्या कहा जाता है आपका, लिथोस्फीयर कहा जाता है। जो पृथ्वी की ऊपरी ठोस परत होती है, जो ये वाला पार्ट, ठीक है, इसे क्या कहते हैं हम लोग, स्थल मंडल कहते हैं। और कहते हैं कि सर 29% क्या है भाई आपका, लैंड पार्ट है। इसमें लिखा होगा कहीं नहीं लिखा है, हाँ ये रहा, पृथ्वी का लगभग एक तिहाई भाग, यानी कि कैसा भाग है, स्थल मंडल है, लिथोस्फीयर है, 29%। और ये यहाँ पर ये मंडल शैलों और खनिजों से निर्मित है। इसमें आपको कोयला, आपको इसके अंदर सोना, चांदी, बहुत सारे आपको खनिज पदार्थ देखने को मिलते हैं, ठीक है, क्लियर पॉइंट। आगे बढ़ते हैं सर। यह मंडल पृथ्वी, यह मंडल मृदा की पतली परत से ढका हुआ है। इससे मृदा की जो पतली परत होती है उससे क्या है, ढका हुआ मिट्टी से। और ये मंडल पर्वत, पठार, घाटी आदि पाए जाते हैं। अलग अलग जगहों पर देखने को मिलेगा आपको, बहुत सारे पर्वत, पठार, मंडल आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं तो देखो भाई ये रहा आपका सबसे यहाँ पर ये देखने को मिलेगा, ये आपकी क्रस्ट है, ठीक है, ये आपकी अपर मेंटल है, ये मेंटल, और ये आपकी इंटर आउटर कोर, ये वाला पार्ट, और ये आपकी इनर कोर। इस तरीके से पृथ्वी के अंदर आपके पार्ट हैं। और जो ये वाला पार्ट है पृथ्वी के ऊपर जो है, इसके अंदर आपको मिलेगा ट्रोफोस्फीयर, स्ट्रेटोस्फीयर, मेसोस्फीयर, थर्मोस्फीयर और एक्सफीयर, यानी कि ये कुछ लेयर्स हैं आपकी ये, ठीक है, जो वायुमंडल के अंदर आती हैं इसके ऊपर यहाँ से, है ना, तो ये सारी लेयर्स में आती हैं आपकी, ठीक है।
आदर्श कह रहे हैं सर रिजल्ट का बस वेट है। भाई देखो रिजल्ट यार मैं फिर कह रहा हूँ, आप ऐसा क्यों सोचते हो कि रिजल्ट आएगा, हम पास हो जाएंगे तभी हम जो है पढ़ाई करेंगे, उससे पहले पढ़ाई नहीं करेंगे। मैं ये कह रहा हूँ कि चलो ठीक है यार, एक परसेंट मान लो, मान लेते हैं कि एक परसेंट सौ परसेंट में से दस परसेंट लोग मान लो या पचास परसेंट लोग फेल हो गए, ठीक है, तो क्या ये उनके काम नहीं आएगा क्या? हैं जो पढ़ा रहा हूँ मैं, क्या उनके काम नहीं आएगा? ये आएगा दोस्तों, सबके काम आएगा ये। जो पास होंगे उनके भी काम आएगा और जो किसी रीजन से पास नहीं भी हो पाएंगे उनके भी ये काम आएगा, ये ध्यान रखिएगा। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि ये कहीं भी वेस्ट होगी पढ़ाई आपकी। मैं फिर कह रहा हूँ आप लोगों से, एमपी टेट वालों का पेपर है पाँच तारीख को, उनके लिए भी ये क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और कितने बच्चे हैं एमपी टेट से? मैं सोच रहा हूँ कि कल उन लोगों के लिए एक मैराथन क्लास लगा दी जाए। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक बार मुझे कमेंट करना है एमपी टेट वाले बच्चे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं सर। स्थल मंडल का महत्व क्या है सर आपका यहाँ पर? तो देखो यह खनिजों का प्रमुख स्रोत है, पहली बात ये खनिजों का क्या है, प्रमुख स्रोत है। दूसरा, यह मंडल जो है हमें वन, कृषि और में रहने के लिए भूमि प्रदान करता है, ठीक है। क्या करता है? वन, कृषि में रहने के लिए भूमि प्रदान करता है, ठीक है। दूसरा आपका यह मंडल पशुओं को चराने के लिए घास स्थल प्रदान करता है आपको, ठीक है। यानी कि आपको घास स्थल जो पशु चराने के लिए घास जो जहाँ पे पशु अपना चारा चरते हैं वो मंडल भी प्रोवाइड कराता है आपका ये, ठीक है। हाँ पूजा सोनी जी, मैं सोच रहा हूँ कि कल आप लोगों के लिए एक एमपी टेट का मैराथन क्लास लगा दूँ, ठीक है। तो वो क्लास आप लोगों के लिए एमपी टेट वालों के लिए भी इंपॉर्टेंट रहेगी और सुपर टेट वाले बच्चे हैं जो उनके लिए भी होगी, और खासकर जो सी टेट वाले बच्चे हैं उनके लिए भी क्लास इंपॉर्टेंट होगी, ठीक है। तो सारे बच्चे आ सकते हैं, उसको तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। मैं आज ही प्लान करता हूँ इसमें कुछ ऐसा। अब आता है सर आपका जलमंडल, क्योंकि देखो आपका पेपर पाँच तारीख को है और आज हो गई चौबीस, तो मतलब मुश्किल से आपके पास एक हफ्ते का टाइम है, ठीक है। तो एक हफ्ते हम लोग जो है लगातार आप लोगों के लिए कुछ ना कुछ ऐसा ले आएँ जो आपको हेल्पफुल हो आप लोगों के लिए। जो बिहार टेट से है बेटा उसके लिए भी इंपॉर्टेंट होगा, ध्यान रखना, ठीक है, क्योंकि पेपर है अभी एमपी टेट का, इसलिए फोकस ये रहेगा कि हम पहले एमपी टेट वालों, वालों के लिए करा दें, ठीक है, सारे क्वेश्चंस।
तो भाई यहाँ पर आता है जलमंडल की बात करें सर आपका हाइड्रोस्फीयर। तो भाई हाइड्रोस्फीयर कहता है कि पृथ्वी पर पाए जाने वाले जल क्षेत्र को क्या कहा जाता है, जलमंडल कहते हैं। और जलमंडल सर आपका 71% कहता है, ये रहा दो तिहाई भाग है आपका जो जल से ढका हुआ है। और पृथ्वी पर सर जल होने के कारण पृथ्वी जो है कैसी दिखाई देती है, नीली कलर की दिखाई देती है, ब्लू कलर दिखाई देता है। कहते हैं ना पानी ब्लू है, पानी पानी सुना सुना ही होगा आप लोगों ने, तो वही वाली बात होती है यहाँ पर, है ना। महासागर, झीलें, नदियों और जलाशयों में काफ़ी आपको पानी देखने को मिल जाएगा, ठीक है। और जल विभिन्न दशाओं से, जैसे बर्फ़ है, वाष्प है, भूमिगत यानी अंडरग्राउंड वाटर जो है उसके रूप में पाया जाता है। बहुत सारे ऐसे ग्लेशियर आज भी हैं, जैसे सियाचिन का नाम सुना होगा आप लोगों ने, वो ग्लेशियर है, है ना। कहते हैं कि ग्लोबल वार्मिंग होने की वजह से वो पिघलता जा रहा है। समुद्र में बहुत सारे आपके हिम नदी हैं, बहुत सारे ग्लेशियर्स हैं, है ना, और वो भी क्या हो रहे हैं, पिघल रहे हैं। उनके पिघलने से क्या हो रहा है, जल स्तर बढ़ता जा रहा है। यानी कि सर होगा क्या, मतलब ये नहीं आ रहा, कहाँ कहाँ बचोगे आप, कहाँ कहाँ बचा जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं सर, नेक्स्ट प्रश्न। तो ये अभी आपका देखो यहाँ पे हो क्या रहा है, ये आपका पानी है, इसका क्या होता है, इवेपोरेशन होता है, वाष्पीकरण होता है। वाष्पीकरण से क्या होता है, क्लाउड्स, बादल बनते हैं, और बादल बनने से क्या होता है, फिर आपका बारिश का पानी जमीन पर नीचे गिरता है। ये एक पूरा फॉर्मेशन है सर आपका, ये एक कंप्लीट फॉर्मेशन है जो होता है, इवापोरेशन होता है। तो ये आपका किस में आएगा, जल चक्र में हो जाएगा। इसे हम क्या कहते हैं, वाटर साइक्लिक के नाम से भी समझ सकते हैं, ठीक है बच्चों। आगे बढ़े नेक्स्ट पॉइंट पर, नहीं रहा। तो भाई इसका जो महत्व है क्या क्या हो जाएगा, यानी कि इंपॉर्टेंस। तो इसका एसेंशियल ऑर्गेनिज्म, ये सर क्या है, पानी अगर नहीं होगा सर तो भी बेकार है सब कुछ, क्योंकि पानी बिना तो जीवन संभव ही नहीं है। पृथ्वी पर जीवन संभव क्यों है, क्योंकि यहाँ पर वायु और पानी दोनों चीज़ें हैं जिसके बेसिस पर एक लाइफ हो सकती है यहाँ पर, इसलिए इसको कहा जाता है कि भाई इंपॉर्टेंस होती है लाइफ में इसकी, ठीक सर। अब आता है वायुमंडल, एटमॉस्फेयर की बात की जाए सर आपका, तो भाई पृथ्वी के चारों ओर मौजूद वायु के आवरण को ही क्या कहा जाता है, वायुमंडल। ये पृथ्वी है और इसके चारों तरफ का जो आवरण है आपका, ये क्या है भाई आपका, वायुमंडल कहा जाता है, है ना। वायुमंडल कई प्रकार की गैसों जैसे नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, ठीक है, इन सभी का क्या होता है सर आपका, मिश्रण होता है आपका।
ठीक। और इस मंडल में धूल के कण और जल वाष्प भी पाए जाते हैं सर। कहते हैं कि वायुमंडल में कई प्रकार की गैसें होती हैं और वो कई प्रकार की गैसें उनकी लेवल पर चलती हैं कि कितनी सबसे ज़्यादा कौन सी गैस है, नाइट्रोजन है, उससे कम ऑक्सीजन है, उससे कम आपकी कौन सी है, ऑर्गन है, फिर कार्बन डाइऑक्साइड है। इस तरीके से गैसें आपकी ये बहुत सारी होती हैं यहाँ पर, ठीक है। आज मैं आप लोगों को इसका पीडीएफ भी दे दूंगा, ठीक है। जो बच्चे भी हमारे टेलीग्राम में शायद ऐड हैं, जो नहीं है वो ऐड हो जाना। तो भाई ये है पृथ्वी का वायुमंडल, ठीक है। ध्यान रखना सबसे ज़्यादा कौन सी गैस होती है भाई आपकी, नाइट्रोजन। कितने परसेंट बताएंगे आप लोग? ऑक्सीजन उसके बाद आती है, ठीक है, उसके बाद आपकी ऑर्गन गैस का नाम आता है और फिर CO2 carbon dioxide आती है, ठीक है। तो अराउंड 78% के लगभग क्या है भाई आपकी नाइट्रोजन है। दिखाई नहीं दे रहा है क्या भाई, पूछ लेना। मैं पेन का कलर भी चेंज कर देता हूँ, ठीक है। 78% कौन सी गैस है, नाइट्रोजन। उसके बाद आपकी ऑक्सीजन 29% के लगभग होती है और 28, 21% के लगभग, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। सूर्य की किरणें, वायुमंडल का काम क्या होता है भाई आपका, कि जो सूर्य की हानिकारक किरणें हैं उनको आने से रोकती है। जो लेयर्स हैं हमारी, उन लेयर्स में एक लेयर होती है समताप मंडल, है ना, वो क्या करती है सर आपकी सूर्य से आने वाली जो हानिकारक किरणें हैं उनको रोका जाता है, जिसे हम क्या कहते हैं भाई, ओजोन लेयर कहते हैं, ओजोन परत कहते हैं, है ना। ओजोन परत से क्या होता है, जो परावैगनी आपकी हानिकारक किरणें हैं उनको आने से रोका जाता है। मौसम और जलवायु संबंध परिवर्तन लाता है। तो मौसम और जलवायु संबंधित परिवर्तन कहाँ होता है भाई, आपको पता है, मैंने पढ़ाया था आप लोगों को, आगे है इसमें क्या, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ये रही, यहाँ पर जो आपका, अगर मैं बता बात करूँ, ठीक है, तो जो आपकी इसमें सही नहीं आ रहा, जो आपका क्षोभमंडल है, ठीक है, यहाँ पर सारी मौसमी संबंधी, ये दिख रहा है क्या, नहीं दिख रहा सही।
ब्लैक लेते हैं, ब्लैक से आएगा फिर। हाँ, मौसम संबंधी घटना सारी कहाँ करती हैं सर? यहीं घटती हैं, ठीक है। और समताप मंडल में आपकी ओजोन लेयर जो होती है, ओजोन परत, वो आने से रोकी जाती है, ठीक है, जिससे क्या किया जाता है, आपके अल्ट्रा वायलेट रेज को रोका जाता है। और कहते हैं कि सर अल्ट्रा वायलेट रेज से रोकने से हमारे जो पृथ्वी पर ये आने से रुक जाती है, तो क्या होता है, आपका बहुत सारे जो बीमारियां हैं उनसे बचे जाते हैं, ठीक है। तो ये सारी जो लेयर्स हैं वो आपकी कहाँ मिलेंगी, देखने को मिलती हैं आपको पृथ्वी के ऊपर वायुमंडल में देखने को मिलती हैं सर, ठीक है। आपका यहाँ पर मध्य मंडल है, ये आपका आयन मंडल है, ठीक है, और ये आपका एक्सपोजर यानी बाह्य मंडल है, ठीक है। तो कोई पूछे आपसे कि भाई ओजोन लेयर कहाँ पाई जाती है, तो हम बता सकते हैं कि ओजोन लेयर आपकी समताप मंडल में पाई जाती है, ठीक है। हाँ, रोहिला की फैमिली स्मार्ट में भाई सेशन, हाँ, एरोप्लेन उड़ाने के लिए भी सबसे अच्छी लेयर मानी जाती है ये लेयर आपकी। समताप मंडल जो है वायुयानों के लिए, एरोप्लेन उड़ाने के लिए सबसे अच्छी लेयर मानी जाती है। समझ में आ रहा पॉइंट? चलिए आगे बढ़ते हैं सर। अब सर आता जैव मंडल, बायोस्फीयर की अगर बात की जाए भैया जैव मंडल की, तो भाई पृथ्वी का वो क्षेत्र जहां पर स्थल, जल और वायु मिलकर के, तीनों मिलकर के जीवन को संभव बनाते हैं, जिसकी वजह से जीवन संभव हो पाता है, वो आपका बायोस्फीयर या फिर जैवमंडल कहलाता है, ठीक है। जंतु एवं पादप मिलकर के इस मंडल का क्या करते हैं भाई, निर्माण करते हैं, ठीक है। तो देखोगे अगर आप तो इस तरीके से होता है आपका, ये आपका जलमंडल है, ये आपका वायुमंडल और ये आपका स्थलमंडल। तो ये तीनों पार्ट मिलकर के बना रहे हैं क्या आपका जैवमंडल, और इसी जैवमंडल में ही जीव जीवित रह पाते हैं, ठीक है। बच्चों देखो, आप लोगों के पास जितने भी फेसबुक, व्हाट्सअप, टेलीग्राम ग्रुप हैं, वहाँ पर सेशन को भाई आप लोग क्या करेंगे, शेयर कर दीजिए, ठीक है। और अगर पसंद आ रहा हो सेशन को भाई लाइक करिएगा। जो बच्चे ऐसे जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को, तो वो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा जो नए बच्चे हैं।
देखो भाई, कभी कभी मत लगता है बीएड जो कर लिया जो हो गया, अब तो भैया बीएड कर लिया तो टीचर बन के दिखाना है, ये ठान लो अपने माइंड में, ठीक है। हाँ चलिए, तो बेटा ये पॉइंट क्लियर हो गया यहाँ तक। देखो हम फिर कह रहे हैं आप लोगों से, बिल्कुल बेसिक पार्ट में आपको पढ़ा दे रहा हूँ, जिससे कि आप लोगों को इन चीज़ों को समझने में दिक्कत ना आए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं सर। चिपको आंदोलन के प्रणेता कौन थे भाई? तो सुल्तान लाल बहुगुणा थे। आगे आते हैं, पर्यावरण संरक्षण पर कौन सा गैर सरकारी संघ काम करता है सर? तो भैया डब्ल्यू डब्ल्यू एफ है, ठीक है। डब्ल्यू डब्ल्यू एफ ये रहा आपका world wide fund for nature, ठीक है, ये बनता है। आगे बढ़ते हैं, पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है ये पूछा गया है भाई। तो पर्यावरण दिवस मनाया जाता है आपका 5 जून को। ध्यान रखिएगा, विश्व एनवायरमेंटल डे जो सेलिब्रेट होता है वो 5 जून को किया जाता है सेलिब्रेट। आगे बढ़ते हैं, पारिस्थितिक तंत्र का उदाहरण क्या होगा इसमें से? तो भाई वायु हो नहीं सकता, तालाब हो सकता है, जल भी नहीं होगा, मृदा भी नहीं होगा। तो ऑप्शन जो बी है क्या बन जाएगा आपका राइट आंसर। आगे बढ़ते हैं, ये है भाई आपका इकोसिस्टम पॉन्ड एनिमल्स, इसमें आपका एक उदाहरण बन जाएगा इसका। कौन जैविक कारक नहीं है? पेड़ पौधे नहीं है, जंतु नहीं है, या सूक्ष्म जीव नहीं है, या प्रस्तर। तो भैया ध्यान रखना, पेड़ पौधे हाँ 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 जैविक कारक नहीं है, तो भाई पेड़ पौधे हैं, जंतु भी हैं, प्रस्तर नहीं होगा। तो D is the right answer, लगा लो भाई डी आंसर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अधिकतर पेड़ पौधे कहाँ पाए जाते हैं दोस्तों? तो अधिकतर पेड़ पौधे पाए जाते हैं भाई आपका स्थल मंडल में। Option A is the right answer लगा लो। स्थल मंडल में अधिकतर क्या पाए जाते हैं सर? पेड़ पौधे पाए जाते हैं। ये देखिए आप यहाँ पर, इनमें से जैविक घटक जो है वो कौन सा है? जैविक घटक पादप होगा, मृदा होगा, या वायु, या फिर जल, ठीक है। इनमें से जैविक घटक जो है वो क्या होगा? तो पादप है आपका, मृदा है, वायु या जल। भैया आपका पादप प्लांट्स जो होंगे वो किस में आ जाएंगे आपके प्लांट्स? वो आपके जैविक में, बायोटिक में आएंगे, लिविंग थिंग्स में आएंगे। ये सारे के सारे किस में आ जाएंगे आपके? लिविंग में आ जाएंगे।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं। देखो ये रहा मनी प्लांट आपका, है ना, जैसे लगता है ना मनी प्लांट के नाम से मनी भाई आता है, मनी देता होगा जी। ठीक है, मुझे भी फर्स्ट टाइम मैंने सुना था, मुझे लगा था भाई मनी प्लांट कौन सा होता है, ऐसा देखेंगे ज़रूर यार। ठीक है, बाद में बदला, अच्छा ये है मनी प्लांट। हमारे देश में वन महोत्सव मनाया जाता है कब? दो अक्टूबर को या एक जुलाई को या फिर दस अगस्त को? तो लगा लो भाई आंसर आपका एक जुलाई को वन महोत्सव दिवस मनाया जाता है, सप्ताह पूरा माना मान लीजिए आप। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। पर्यावरण के अंतर्गत क्या क्या आता है भाई? पर्यावरण के अंतर्गत आपका पेड़ पौधे जीव जंतु आते हैं, आते हैं सर। रिश्ते नाते संस्कृति आती हैं, बिल्कुल आती हैं सर। मकान सड़कें पूजा स्थल आते हैं, ये भी आते हैं। तो लगा लो भाई answer D, option D is the right answer. ठीक है, नेक्स्ट आता है आपका, देखो ये रहा भाई पर्यावरण घटक में आपका मानव आता है। मानव ने क्या क्या बनाया? एक व्यक्ति जो है परिवार बनाया, समुदाय बनाया, ठीक है, धर्म बने, और उसके बाद शैक्षिक बनते हैं, और आर्थिक तरीके से बहुत सारी चीज़ें। मानव निर्मित में आप देखोगे तो इन्होंने सड़क बनाई, उद्योग बनाए, स्मारक बनाई, पार्क बनाए, इमारतें बनाई। ये आपका नेचुरल मेड होता है। इसमें आपका जल है, वायु है, स्थल है, सजीव जैव मंडल हो गया आपका, ये नेचुरल में आ जाएगा। इस तरीके से हम देख सकते हैं यहाँ पर। ठीक है सर, फी कितनी है इस बैच की? बेटा सुपर टेट की बैच की फ़ीस की अगर बात कर रहे हो तो मात्र टू थाउजेंड रुपीज़ की फ़ीस है अभी। आज ही परचेज करोगे Y one eight four code use करके तो सेवेंटी सेवन परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा आपको, दो हज़ार रुपये मिल जाएगा आज ये। ये सुशील कुमार जी, सर ये क्वेश्चन क्लियर नहीं हुआ है, प्लीज़ बताओ। बताओ सूफिया, क्या क्वेश्चन है बेटा आपका, क्या क्वेश्चन है बताइए आप। यहाँ तक पॉइंट क्लियर है भाई? आगे बढ़े। अगर यहाँ तक कहानी क्लियर है तो हम आगे बढ़ते हैं। फिर बच्चे कमेंट करके बता दो मुझे कि सर हाँ यहाँ तक क्लियर है। और भाई एक बार सारे बच्चे सेशन को भाई हंड्रेड से फटाफट जल्दी पूरा पूरा करो, फटाफट लाइक पूरे हंड्रेड करिए तभी क्वेश्चन आगे बढ़ेगा। सारे बच्चे फटाफट से लाइक करिए हंड्रेड, फिर आगे बढ़ते हैं। ऊर्जा का पिरामिड कैसा होता है ये पूछा गया प्रश्न, सीधा होगा, उल्टा होगा या अनियमित या इनमें से कोई नहीं। Sonam Singh, good afternoon sir, I have join this session. Sonam ji स्वागत है आपका। जो भी नए बच्चे हैं भाई उनसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि सेशन को सब्सक्राइब, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। teachers adda के नाम से चैनल है, ठीक है।
स्नैक और शेर में थर्ड, हाँ भाई स्नैक और शेर में थर्ड कौन होगा? तो सांप आएगा। सेकंड में आपका शेर आ रहा है। और खासकर बता दूं ध्यान रखना, ऐसे क्वेश्चन जब भी टॉपिक लेवल पूछे आपसे तो आपको वहाँ पे मोस्टली क्या होता है, फिगर दिया होता है। जब फिगर दिया होगा तो पिक्चर क्लियर हो जाती है कि बात किसकी हो रही है आपकी वहाँ पर। आगे बढ़ते हैं सर नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। यहाँ पे आके क्वेश्चन कहता है ऑप्शन ए सर कैसा होगा, ये सीधा होगा, A is the right answer. तो देखिए भाई आपका यहाँ पर देखो ऊर्जा का पैरामीटर जो होता है, यहाँ पे देखिए हंड्रेड के जी था प्रोड्यूसर के पास, सौ रह गया, दस रह गया, एक रह गया, यानी कि सर दस परसेंट ही एनर्जी क्या होती है, ट्रांसफ़र हो पाती है, नाइन्टी परसेंट वेस्ट हो जाती है। टॉप में आपके कार्निवोरस, ये आपके प्राइमरी कार्निवोरस, ये आपके हर्बीवोरस शाकाहारी, ये प्रोड्यूसर। यानी मैं ये भी कह सकता हूँ कि ये प्राइमरी कंज्यूमर, ये आपके सेकेंडरी कंज्यूमर, ये टर्टरी कंज्यूमर, तो भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। प्राकृतिक और सामाजिक सांस्कृतिक पर्यावरण के बीच अंतःक्रिया का उदाहरण क्या होगा? भाई वनों की कटाई होगी क्या? नहीं होगी। शिकार होगा या निर्माण कार्य या उपरोक्त सभी? तो भाई प्राकृतिक और सामाजिक सांस्कृतिक पर्यावरण की बीच अंतःक्रिया का उदाहरण क्या है? ये सभी है सर। तो ऑप्शन डी क्या बन जाएगा आपका यहाँ पर, राइट आंसर बन जाएगा। लगाओ फटाफट से राइट आंसर। पूजा झा कह रही है सर आज मैं बहुत सालों के बाद क्लास कर रही हूँ। क्यों पूजा झा जी कहाँ चले गए थे सालों के बाद? ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्राकृतिक पर्यावरण के प्रमुख घटक जो हैं इनमें से कौन से होंगे सर, ये पूछा गया है। सभी जीव होते हैं, या फिर भू आकृतिक कारक होते हैं, या जलावयविक कारक, या फिर उपरोक्त सभी। तो प्राकृतिक पर्यावरण के प्रमुख घटक जो हैं क्या होंगे सर? तो यहाँ भी क्या बनेगा, डी आंसर बनेगा। सभी जीव प्राकृतिक पर्यावरण के तो कारक हैं सर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। एक पोषण स्तर से दूसरे पोषण तक ऊर्जा का कितना भाग ट्रांसफर हो पाता है सर? तो दस परसेंट हो पाता है, हम पता है हमें। नाइन्टी परसेंट क्या होता है भाई आपका, वेस्ट हो जाता है। ये देखिए आप लोग यहाँ पर, तो ये आपके उत्पादक हो गए, ये प्राथमिक उपभोक्ता, ये आपके सेकेंडरी और ये तृतीयक उपभोक्ता। ठीक है बच्चों, और ये फिर बाद में आते हैं अपघटक, कवक और फंजाई जो होते हैं ये किस में आ जाएंगे आपके, अपघटक में आ जाएंगे। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा ये बताओ पहले तो, कि हम पढ़ाए जा रहे हैं पढ़ाए जा रहे हैं। ठीक है, समझ में आ रहा है? जल्दी तो नहीं हो रहा, स्लो स्पीड तो नहीं है, फास्ट तो नहीं है? आप अपनी कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं यहाँ पर। ठीक है।
लेकिन इतना कह दे रहा हूँ बेटा कि जो पढ़ा रहा हूँ ना, इससे बाहर नहीं आएगा कोई भी पेपर प्रश्न आपका। बस यही कहना चाहूँगा मैं आप एंड में। और आप इनके नोट्स जरूर बनाइएगा। फिर मैं कहूँगा बार बार, अगर आप नोट्स नहीं बना रहे हो ना तो बहुत बड़ी गलती कर रहे हो। नोट्स बनाइए प्रॉपर तरीके से और फिर देखिए सर कि कैसे आपके एग्जाम क्लियर नहीं होते हैं। पीडीएफ हम आपको दे देंगे, मैंने कह दिया है कि ये पीडीएफ आपको आज आपके टेलीग्राम में अपलोड हो जाएगा। चलिए किरण जी आगे बढ़ते हैं। वन्यजीव सप्ताह मैंने अभी बताया था आप लोगों को, तो भाई ऑप्शन ए बन जाएगा आपका। एक अक्टूबर से सात अक्टूबर तक मनाया जाता है। ये सर आपके सारे वन्य जीव हैं। इनमें से कौन सी खाद्य श्रृंखला घास मैदानों की नहीं है? कौन सी श्रृंखला घास मैदानों की नहीं है, ये पूछा गया है। तो भाई कीट, मेढक, सांप घास में मिल जाएंगे, खरगोश, लोमड़ी, शेर घास में मिल जाएंगे, प्लावक, मछली, व्हेल, ये भैया ये तो समुद्री है, ये नहीं मिलेंगे आपके। ठीक है, तो ऑप्शन जो है C is the right answer. आगे बढ़ते हैं। किस वर्णक की उपस्थिति के कारण पौधे हरे होते हैं? तो भैया आपका क्या होगा, क्लोरोफिल है इसमें, ये रहा भाई, क्लोरोफिल के कारण पृथ्वी पौधों के रंग कैसा होता है, हरा होता है। और इसी की उपस्थिति में प्रकाश के रंग, प्रकाश, सूर्य के प्रकाश के साथ पौधे क्या करते हैं, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया यानी कि फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया करके अपना भोजन बनाते हैं। तो D is the right answer. जड़ी बूटियों की रानी भारत का सबसे पवित्र जड़ी बूटी है, उसका औषधि में या औषधि पौधे का हिंदू में काफ़ी धर्म में काफ़ी महत्वपूर्ण है। वानस्पतिक नाम क्या है इसका, ओसिमम सेक्टम। तो भैया ये किस नाम से जानी जाती है, अजवाइन के फूल के नाम से जानी जाती है, तुलसी के नाम से जानी जाती है, रोजमेरी या धनिया। बताइए सर आंसर क्या बनेगा आपका यहाँ पर, तो लगा लो भाई तुलसी, option B is the right answer. तो आंसर बढ़ा, Tulsi is the right answer. आगे बढ़ते हैं। प्रकाश संश्लेषण के दौरान हरे पौधे इनमें से किसको सोख लेते हैं? जब आपका फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस होती है तो पौधे जो हैं सोख लेते हैं, एब्जॉर्ब कर लेते हैं सी ओ टू को, हीलियम को या नाइट्रोजन को या ऑक्सीजन को। तो भैया यहाँ पे आंसर लगा लो सीधा सीधा आपका C O two, carbon dioxide, C O two को क्या करते हैं भाई, वो सोख लेते हैं। तो option A is the right answer. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। दूध से दही बनने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? दूध से अगर दही बनाई जा रही है, भाई दूध देखा है आपने, दही भी देखी है, दही को दूध को जमाते हुए भी देखा होगा, नहीं देखा हो तो घर में दूध दही तो खाई होगी, तो उसे क्या कहते हैं भाई आपका किण्वन कहते हैं, यानी कि फर्मेंटेशन कहा जाता है। Option C is the right answer.
ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। एक वयस्क में कितनी हड्डियां होती हैं भाई? तो 206। ऐसे प्रश्न ये तो सर आते ही हैं, मतलब कुछ प्रश्न तो ऐसे हैं जो सिंपल हैं और आएंगे भी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। फूलों की घाटी कहाँ पर स्थित है भाई ये बताइए। ठीक है, the valley of the flowers is located, तो भैया कहाँ है? उत्तराखंड। ये रहा, लगा लो भाई डी आंसर आपका। उत्तराखंड क्या बन जाएगा हमारा यहाँ पर? राइट आंसर बन जाएगा। ठीक, प्रकाश संश्लेषण के प्रकाशित चरण के दौरान ऑक्सीजन का क्या होता है? जल दौरान जल का ऑक्सीजन और आपका एनएडीपी का अपचन होता है, तो ऑप्शन ए होता है, A is the right answer. पौधों को वायुमंडल का शुद्धिकरण कहा जाता है, क्यों? क्यों कहते हैं हम पौधों का भाई कि ये पौधे को शुद्ध कर देते हैं, आपका वायुमंडल को पूरा एकदम क्लीन कर देते हैं, क्यों कहा जाता है? श्वसन की क्रिया के, या वाष्पन क्रिया होती है, या फिर प्रकाश संश्लेषण क्रिया, या ये सभी। तो भैया आंसर लगा लो, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है, इसके दौरान पौधे अपना भोजन स्वयं बनाते हैं और O2 छोड़ता है, CO2 को क्या करता है? एब्जॉर्ब करते हैं और O2 को छोड़ते हैं। और सर O2 जब ज़्यादा होगी वायुमंडल में तो हमारा वातावरण कैसा होगा? शुद्ध हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। ये क्या हुआ? बर्फ पर अंडे देने वाला पक्षी जो है कौन सा है? तो भाई आर्कटिक टर्न है, हमिंग बर्ड, या फिर एल्बेट्रॉस, या पेंगुइन। तो ऑप्शन डी जो है क्या बन जाएगा आपका? राइट आंसर लगा लो भाई, ऑप्शन जो डी है ये आपका क्या बन जाएगा? राइट आंसर बन जाएगा। ठीक, इनमें से कौन सा वृक्ष जैविक कीटनाशक का उत्पादक है? ठीक है, नीम है, देवदार है, चीड़ है, या फिर ओक है? बताइए फटाफट से भाई। यहाँ पे आंसर क्या बनेगा आपका? तो नीम बनेगा। नीम जो होता है वो एक औषधीय प्लांट है और उसकी छाल, उसकी निबोली, उसका तेल काफ़ी तरीके से औषधीय रूप में इसका यूज़ होता है। तो A is the right answer. इनमें से कौन सी प्राकृतिक वनस्पति मरुस्थलीय प्रदेशों में पाई जाती है? तो भैया आपका मरुस्थलीय नाम आते ही हमारा नाम आता है कैक्टस। कैक्टस एक ऐसा प्लांट है जो आपका मरुस्थलीय है, यानी कि इसको कम पानी की आवश्यकता होती है और इसमें क्या होता है, पत्तियां जो होती हैं वो कांटों का रूप ले लेती हैं और तने में, कहाँ पर सर, तने में इसमें प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया होती है, इसके तने में होती है। तो ये प्रश्न भी पूछ लिया जाता है इस तरीके से। ठीक है, तो option B is the right answer. अभी चंदन की लकड़ी का धंधा कहाँ देखा भाई आपने? चंदन का बिजनेस जो है देखा ना, पुष्पा मूवी आई है उसमें दिखाया गया है, देख लेना कैसे होती है चंदन की लकड़ी जो है।
दही निर्माण हेतु कौन सा सूक्ष्म जीव उत्तरदायी होता है भाई? तो यहाँ पर वो बताना है माइक्रोनिज्म, ठीक है, who is responsible for making the curd. तो भाई लैक्टोबैसिलस है इसमें कहीं, ये रहा आपका option D is the right answer. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। मानव रुधिर वर्ग की खोज किस वैज्ञानिक ने की है भाई? तो लैंडस्टीनर है, जेनिक्स है, पैटिन मास्ट है या कार्ल मार्क्स। तो Landsteiner is the right answer. लगाइए आंसर, लैंडस्टीनर ने आपके मानव रुधिर वर्ग की खोज की थी। ठीक है, अब सर्वदाता कौन है, सर्वग्राही कौन है, आप मुझे कमेंट करके बताओगे कि सर ये तो सर्वदाता है और ये सर्वग्राही है। ये मुझे आपको दे रहा हूँ प्रश्न करने के लिए। आलू, प्याज और अदरक भैया किस में आते हैं? जड़ में आते हैं, तना में आते हैं, अपस्थानिक जड़ें हैं या ये शल्क पत्र है? तो लगा लो भाई आंसर आपका ये क्या हो जाएगा, कहाँ है, कहाँ है, कहाँ है, तना। Option B is the right answer. ठोको भाई तना। ठीक है, आगे बढ़ लेते हैं। आगे आता है सर, प्रकाश संश्लेषण क्रिया में पादपों के द्वारा वातावरण में कौन सी गैस अवशोषित की जाती है? तो भैया सी ओ टू गैस अवशोषित की जाती है, अभी मैंने पढ़ाया था क्वेश्चन आपको ये। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न आता है आपका यहाँ पर, कांटेनुमा पत्तियों को दर्शाकर एक शिक्षक किस प्रकार के पौधों के बारे में पढ़ा रहा है? तो भाई अगर कांटेनुमा पत्तियां हैं तो कोई शिक्षक पढ़ा रहा है तो वो कहाँ के पौधे होंगे? मरुस्थलीय पौधे होंगे। ठीक है, यानी डेजर्ट प्लांट होंगे। तो ऑप्शन जो डी है क्या बन जाएगा दोस्तों? राइट आंसर। लगाओ फिर फटाफट से डी आंसर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। पौधों में कौन सा एक वृक्ष का उदाहरण है आपका सर यहाँ पर? भाई बरगद का पेड़ जो है वो क्या है आपका? एग्जाम्पल है। Option A is the right answer, क्योंकि पेड़ों में देखा जाए तो बरगद का पेड़ आता है। ठीक, कीट पक्षी पादप जिस मृदा पर उगते हैं उनमें से कौन सा तत्व नहीं होता? उनमें कौन सा तत्व नहीं होता? नाइट्रोजन नहीं होता, कार्बन नहीं होता, सल्फर या पोटेशियम। दोस्तों यहाँ पे आंसर लगाएंगे हम लोग, नाइट्रोजन नहीं होता है। कीटभक्षी पौधा जो होता है वहां पर नाइट्रोजन नहीं होता है। तो आंसर लगाओ फटाफट से भाई नाइट्रोजन। नेक्स्ट प्रश्न आपका आता है यहाँ पर, ये रहा, इनमें से कौन द्विबीजपत्री प्लांट है? तो भाई द्विबीजपत्री कौन सा होता है? जो दो दल होते हैं उसके, जैसे मटर है, चना है, आपका सरसों है। तो सरसों भी लगा लो भाई, right answer D is the right answer. ठीक है, आंसर क्या बन जाएगा? डी बन जाएगा। आगे बढ़ते हैं, पौधों में जल का अधिग्रहण किसके द्वारा होता है? तो भाई जाइलम होता है, फ्लोएम या फिर कैम्बियम या फिर पैलिसेड। ठीक, तो दो बजे, ठीक है, तो यहाँ पर आपका क्या बनेगा आंसर? आपका जाइलम हो जाएगा आपका। Option A is the right answer. ठीक है, क्लियर है।
आगे बढ़ेगा नेक्स्ट पॉइंट, पर्यावरण के अंतर्गत जो पौधे आते हैं वो कौन सा होगा? पेड़ पौधे होगा या जीव जंतु या फिर रिश्ते नाते संस्कृति या फिर भाई ये सब बताया था अभी आपको मैंने। All is the right answer. क्या हो जाएगा answer? All. Sir I purchase teaching Mahapack but live classes properly सोच नो। भाई मुझे आप मेल कर देना, ऐसी दिक्कत है तो, किसी बच्चे को दिक्कत आती है इस तरीके की तो कोई नहीं, आप मेल कर देना, ठीक है, मैं बता दूंगा आपको। तो D is the right answer. ऊर्जा का पिरामिड कैसा होता है सर? सीधा होता है, हमने पढ़ा अभी, ठीक है, ये भी हो चुका है। प्राकृतिक, ये भी हो गया, ये सारे क्वेश्चन हो चुके हैं हमारे। दस प्रतिशत का नियम किसने दिया? ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है भाई। दस प्रतिशत का नियम किसने दिया है? तो लिंडमान द्वारा, गोलमान द्वारा या बैकमान द्वारा? तो भाई ये दिया है आपका लिंडमान के द्वारा। A is the right answer. जैविक पर्यावरण में शामिल हैं कौन कौन शामिल हैं भाई? तो उत्पादक भी शामिल है, उत्पा-, उपभोक्ता भी शामिल हैं और आपके अपघटक। तो डी क्या बन जाएगा हमारा राइट आंसर। ठीक है भाई, तो ये था हमारा आज का सेशन, ठीक है। और इसके आगे आप लोगों को जो है कल हम इसी टाइम पे कराएंगे और सोच रहे हैं कि आप लोगों के लिए एम पी बच्चों के लिए जो एक मैराथन क्लास करा दी जाए, ठीक है। तो ये आप लोगों को कल हम आज मैं प्लान करके बता दूंगा आप लोगों को, ठीक है। अभी क्लास लेंगी आपकी आ, मीनाक्षी मैम, ठीक है। तो आप सारे बच्चे ध्यान से उस क्लास को देखिएगा, ठीक है। एक बार मैं आपको बता भी देता हूँ, आइए मैडम। तो भाई देखो, जो बच्चे भी तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, किस सब्जेक्ट की क्लास होगी मैडम? किस सब्जेक्ट की क्लास होगी?
कॉमर्स की sir, D triple S B commerce.
हाँ भाई, तो डी डब्ल्यू एस सी वाले जो बच्चे हैं, कॉमर्स वाले जो बच्चे ऐसे हैं जिनको नहीं पता है कि भैया हाँ तीन बजे का टाइम है, ये सर मैम रोज़ टाइम होता है इसी टाइम पे?
सर बिल्कुल daily Monday to Saturday three P M D triple S B P G T commerce, किसी भी स्टेट से हो, किसी।
हाँ, तो भाई वो बच्चे आ सकते हैं। और बहुत से बच्चों का ऐसा होता है पता नहीं होता है ना, तो वो इधर उधर घूमते रहते हैं। तो भैया जो बच्चे ऐसे हैं और आपके जो दोस्त हैं, एक बार क्लास ज़रूर लें, मज़ा आएगा आपको क्लास लेकर के, ठीक है बच्चों। Bye bye, take care, thank you, जय हिंद, जय भारत।